ये देखिए आलू बनते हैं।
तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी आलू और सेम की फली की रेसिपी, जिसको हम बीन्स भी बोलते हैं।
आलू भी बहुत ही बढ़िया तैयार हो जाती है, बढ़िया तरीके से बनती है। बढ़िया तरीके से हमने पाव बनाई है।
बीन्स और आलू की सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। तो आइए हम रेसिपी को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर आलू लिया है, जिनको हमने उबाल लिया है और यहाँ पर छील लिया। इसके बाद हमने ली है 100 ग्राम के करीब सेम की फली, जिसको हमने कट कर लिया है छोटे पीसेस के अंदर। बीन्स हमारी कट हो चुकी है, साथ में हमने दो से तीन हरी मिर्चें ली है, उनको भी कट कर लिया। एक हमने प्याज लिया है, एक टमाटर लिया है और सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से हमने कट करके रख लिया है। अब यहाँ पर हमने चढ़ाई है कढ़ाई, जिसके अंदर दो से तीन चमचे हमने तेल डाला है और उसको बढ़िया तरीके से गर्म करा है। तेल गर्म हो चुका है तो उसके अंदर हमने एक छोटी जीरा पाउडर डाला है और साथ में हमने एक कटा हुआ प्याज डाला है, एक टमाटर और साथ में हमने डाली है हरी मिर्ची। तीनों चीज़ों को अच्छे तरीके से हम सॉफ्ट करेंगे और इसकी हमने अभी फ्लेम रख रखी है लो। तो चीज़ें सॉफ्ट हो जाए इसलिए हमने जल्दी से पहले सबसे पहले नमक डाल दिया है और डेढ़ चम्मच हमने यहाँ पर डाला है धनिया पाउडर, साथ में हमने आधी छोटी चम्मच डाली है हल्दी पाउडर और यहाँ पर हमने डेढ़ छोटी चम्मच डाली है लाल मिर्च पाउडर। तो सभी मसालों को हम अच्छे तरीके से लो फ्लेम पर पकाएँगे और अब देख सकते हैं मसाला कितना बढ़िया तरीके से पक चुका है, इसमें तेल छूटने लग गया है। तो इसके अंदर हमने पानी डाल दिया है और पानी डाल देने के बाद हमने इसमें बीन्स डालकर इसको पाँच से छः मिनट के लिए ढककर पकाया है। तो हमारी बीन्स अब रेडी हो चुकी है, उसके अंदर हमारा जो कटा हुआ आलू है उसको हम मिला देंगे। चीज़ों के अंदर सभी अच्छे तरीके से मिला, मसाले को हम बढ़िया तरीके से मिलाएँगे। आप देख सकते हैं आलू और बीन्स अच्छे तरीके से मिल चुके हैं। तो आप इसका कलर भी देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है, ये देखिए। तो हमारी आलू और बीन्स बिल्कुल रेडी हो चुकी है। आप इसको दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाएँ और अब गैस हमने बंद कर दिया है और सब्जी को अलग से हमने निकाल लिया है सर्व करने के लिए। तो आज की सब्जी हमारी रेडी हो चुकी है। आपको आज की रेसिपी कैसी लगी वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।